Hello students, welcome to Dream Classes. तो आज की ये वीडियो क्लास 12th के सभी बच्चों के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम जो टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं वो बहुत ही इंटरेस्टिंग और इम्पोर्टेंट टॉपिक है। आज से हम आपको 100, जी हाँ स्टूडेंट्स, 100 शॉर्ट क्वेश्चन लेकर आए हैं CHEMISTRY के। ठीक है, अगर आप क्लास 12th के स्टूडेंट हैं और इस बार आप बोर्ड की परीक्षा देने वाले हैं, तो अगर आप हमारे इस 100 शॉर्ट क्वेश्चन को पढ़ते हैं, 100 शॉर्ट क्वेश्चन को पढ़कर जाते हैं, तो मैं पूरे दावे के साथ ये कह सकता हूँ कि आपके जो एग्ज़ाम में जितने भी शॉर्ट क्वेश्चन आएंगे, चाहे वो 15 हो या 18 हो या 20 हो, वो टोटल क्वेश्चन जो है वो यहीं से पूछे जाएंगे। ठीक है, 5 इयर्स का टीचिंग एक्सपीरियंस है और मैं इस एक्सपीरियंस के आधार पर ये बात बता रहा हूँ। ठीक है, तो हमारे चैनल के थ्रू आप अच्छे से पढ़ाई कर सकते हो क्लास 12th की, काफ़ी सारे टीचर्स अवेलेबल हैं। ठीक है, 10th के भी बच्चे अगर आपके साथ हैं कोई, तो भी वो भी बच्चे हमारे साथ Dream Classes पे पढ़ सकते हैं, हमारे नोट्स को परचेज़ कर सकते हैं और बिल्कुल कंटिन्यूटी हमारे साथ बने रह सकते हैं। और पूरे दावे के साथ हम कहते हैं कि अगर आप हमारे साथ अच्छे से पढ़ाई करोगे तो 80% तो फिक्स है स्टूडेंट। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। और इस चैनल की खासियत ये है क्योंकि ये Dream Classes जो है 2016 से बच्चों को यूट्यूब पे वीडियोस प्रोवाइड कर रहा था और इस साल से हम लोगों ने लाइव क्लासेस भी शुरू कर दी है। ठीक है, चलिए रेडी हो आप लोग? 100 शॉर्ट क्वेश्चन हम आपके लिए लेकर आएंगे, type by type, sorry video by video जो है हम आपको बताते रहेंगे। तो चलिए पहला क्वेश्चन, ठीक है, क्वेश्चन है, देखिए यहाँ पे हमने लिख दिया क्लियर करके, वीवीआई क्वेश्चन, लघु उत्तरीय प्रश्न, क्लास 12th Chemistry. और क्लास 12th Chemistry का ये जो पहला क्वेश्चन है जो आपके स्क्रीन पे दिख रहा है कि क्रिस्टलीय ठोस को परिभाषित करें। तो हम कहना चाहेंगे कि वैसा ठोस जिसमें अवयवी कण जैसे अणु, परमाणु और आयन की व्यवस्था नियमित होती है, ठीक है, वो कैसा ठोस कहलाएगा? क्रिस्टलीय ठोस कहलाएगा। वैसा ठोस जिनके अवयवी कण, जैसे आपको पता है कि कण होते हैं अणु, परमाणु और आयन, ठीक है, उनकी जो व्यवस्था जो होती है वो नियमित होती है, तो क्रिस्टलीय ठोस कहलाएगा। और इस वीडियो की और हमारी सेशन, हमारी इस क्लास की सबसे बड़ी विशेषता क्या है कि हम लोग खुद से कॉन्सेप्ट तैयार करते हैं, खुद का लैंग्वेज यूज करते हैं। ठीक है, किताबी कीड़े को हम लोग नहीं मानते हैं, किताबी लैंग्वेज को हम लोग कम ही यूज़ करते हैं, ज़्यादातर हम लोग अपना खुद का लैंग्वेज लेकर आते हैं। ठीक है, चलिए तो एक क्वेश्चन हो गया।
और 100 क्वेश्चन पढ़िए, पूरी गारंटी कि सभी क्वेश्चन यहीं से पूछे जाएंगे, क्योंकि पिछला साल ये काम हो चुका है, ठीक है। चलिए, कांच एक अक्रिस्टलीय ठोस है, आपने पढ़ा होगा काफ़ी बार, ट्वेल्थ के ऑब्जेक्टिव में पूछा जाता है कि कांच कैसा ठोस है, ठीक है, कांच कैसा है, तो चार विकल्प रहते हैं, क्रिस्टलीय, अक्रिस्टलीय, इस तरह के, ठीक है। तो कांच एक अक्रिस्टलीय ठोस है, इस चीज़ को हमें प्रूव करना है, बताना है कि कांच एक अक्रिस्टलीय ठोस है कैसे। तो कहना चाहेंगे हम कि इसका गुण द्रव्य के समान होता है, इसमें द्रव्य के जैसे बहने की प्रवृत्ति होती है। इसकी जो, इसका जो गुण होता है ना कांच का, वो बिल्कुल द्रव्य के समान होता है, इसमें द्रव्य के जैसी बहने की प्रवृत्ति होती है, पर इसके बहने की गति अति मंद होती है, बहुत ही धीरे धीरे ये बहता है, ठीक है। यही कारण है कि इसे आभासी ठोस या अति शीतलित द्रव्य कहा जाता जाता है। आपने ट्वेल्थ के Chemistry में कुछ एक ऑब्जेक्टिव आता है जो बहुत ही हाईलाइटेड है, ठीक है, कि कांच एक अक्रिस्टलीय ठोस है तो है, वो तो सही बात है। इसे अति शीतलित द्रव्य भी कहा जाता है। इसका यही रीजन है कि ये धीरे धीरे जो है वो बहता है, ठीक है। आगे देखेंगे कि इसी गुण के कारण पुराने भवन या इमारतों की खिड़की या दरवाजे के कांच की ऊपरी भाग पतला और नीचे जो पेंदी का जो भाग होता है ना उसको मोटा रखते हैं, ठीक है। जो भी पुराने पुराने भवन होते हैं, इमारत होती है, उनकी जो खिड़कियां दरवाजे होते हैं ना, उसका उसमें जो कांच लगाया जाता है ना, उसका ऊपर वाला एरिया जो होता है वो बहुत ही पतला होता है और नीचे वाला जो पेंदी होता है ना वो काफ़ी मोटा होता है। और यही रीज़न है कि कांच एक अक्रिस्टलीय ठोस है, क्योंकि ये स्लो स्लो गति में बहता है, ठीक है, और ये एक अति शीतलित द्रव्य है। दो क्वेश्चन हो गया, कॉन्सेप्ट क्लियर हो। आ, तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर आते हैं। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये। 100 जो है ना हम आपके लिए मोस्ट हाईलाइटेड, बहुत ही मेहनत करके लिख कर लाए हैं। और अगर आप चाहें, ठीक है, जैसे आपको लग रहा है कि वीडियोस क्या देखनी, Dream Classes का नोट्स खरीद लेते हैं, Rahul Sir नोट्स भी देते हैं। हमारी टीम 2016 से नोट्स देने देते आ रही है और हर साल 85 टू 90% क्वेश्चन आता है। भरोसा रखो, ठीक है, और इस भरोसे को हम बिल्कुल भी ज़ाया नहीं होने देंगे। तो आप नोट्स खरीद सकते हो, स्क्रीन पे आपको हमारा व्हाट्सअप नंबर दिख रहा होगा, कांटेक्ट करिए, हमारी टीम आपको नोट्स देगी। हाँ, थोड़ी फीस लगेगी ऑल सब्जेक्ट के नोट्स में, बट कोई बात नहीं, बहुत अच्छी है, ठीक है। नोट्स से आप 80% ढाई से तीन महीने में ला सकते हो, ओके। ये हमारा दावा है, वादा है। चलिए क्वेश्चन नंबर तीसरा, फ्रैंकल दोष एवं शॉटकी दोष में अंतर स्पष्ट करें, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे फ्रैंकल दोष के बारे में। वैसा दोष जिसमें अवयवी कण अपने वास्तविक स्थानों को छोड़कर, ठीक है, अंतराकाशी स्थान में विस्थापित हो जाते हैं, फ्रैंकल दोष कहलाते हैं, ठीक है। ये अपने <coughs> ये अंतराक्षी होना चाहिए, अंतराकाशी, ठीक है। हाँ, थोड़ा सा ये लैंग्वेज गलत लग रहा है पर कोई बात नहीं। सिंपल समझना है कि अपने वास्तविक एरिया को छोड़कर जो है ना वो अलग से एरिया में चले जाते हैं, विस्थापित हो जाते हैं, फ्रैंकल दोष कहलाते हैं, ठीक है। ये सटीक लैंग्वेज है हमारा। अब हम लोग डिस्कस करेंगे शॉटकी में। शॉटकी में कहना है कि वैसा दोष जिसमें धनायन तथा ऋणायन यानी पॉजिटिव और निगेटिव एक या एक से अधिक जोड़ा गायब हो जाता है, मतलब दो या दो से चार, दो या दो से अधिक, ठीक है, एक या एक से अधिक जोड़ा, और जोड़ा में कितने होते हैं, दो होते हैं। तो शॉटकी दोष में हमने कॉन्सेप्ट क्लियर करके लिखा है लैंग्वेज की, वैसा दोष जिसमें धनायन तथा ऋणायन एक या एक से अधिक जोड़ा गायब हो जाता है, शॉटकी दोष कहलाता है। यह दोष सामान्यतः आयनिक ठोस में उत्पन्न होता है। प्रश्न आपसे पूछा जाएगा, देखिए यहां से दो ऑब्जेक्टिव बनेंगे। एक ऑब्जेक्टिव बनेगा कि जब शॉटकी दोष उत्पन्न होता है तो कितने जोड़े धनायन और ऋणायन गायब हो जाते हैं, तो हम कहेंगे एक या एक से अधिक जोड़ा। सेकेंड ऑफ ऑल यहाँ से ऑब्जेक्टिव बनेगा आपका कि शॉटकी दोष जो होता है ना सामान्यतः किस प्रकार के ठोस में उत्पन्न होता है। तो ये देखो यहाँ पे क्लियर करके लिखा हुआ है कि शॉटकी दोष सामान्यतः नॉर्मली जो है वो आयनिक ठोस में उत्पन्न होता है, ठीक है। तो ये हमारे तीन क्वेश्चन जो हैं आज के इस सेशन में हो गए। अगला क्वेश्चन हम आपके सामने रखते हैं, और बिल्कुल धैर्य बना के रखिए, संयम रखिए, और धैर्य और संयम अगर आपके अंदर रहेगा तो सफलता जल्द ही आपके हाथ लगेगी, ठीक है। चलिए, और ये चौथा प्रश्न, राउल्ट्स लॉ, जिसको हम लोग हिंदी में कहते हैं राउल्ट का नियम, ठीक है स्टूडेंट्स। ये देखिए हमारी टीम का व्हाट्सअप नंबर है सिक्स टू डबल जीरो, बिल्कुल जेन्युइन है, वेरीफाइड है, seven three three eight five eight. हम लोग अनअकैडमी प्लस पे भी पढ़ाते हैं, आप सर्च कर लीजिए अनअकैडमी प्लस को, डाउनलोड कर लीजिए अनअकैडमी का लर्निंग ऐप को प्ले स्टोर से। उस ऐप में मेरा नाम सर्च करिएगा राहुल कुमार, आपको हमारी प्रोफाइल दिख जाएगी, ठीक है। तो हम लोग बिल्कुल वेरीफाइड है यूट्यूब पे, अनअकैडमी प्लस पे, six two double zero seven three three eight five eight. आप यहाँ से जो है इसको आ, हमारे नोट्स को खरीद सकते हैं, परचेज कर सकते हैं, ठीक है। ऑल सब्जेक्ट के लिए फीस मात्र चार सौ निन्यानवे। चलिए, राउल्ट का नियम कहना है कि फ्रांस के एक वैज्ञानिक राउल्ट ने कई प्रयोग के फलस्वरूप बाष्पशील घटक के आंशिक वाष्पदाब और उसके मोल अंश के बीच एक संबंध दिया, जिसे राउल्ट का नियम, राउल्ट्स लॉ कहा जाता है, ठीक है स्टूडेंट। चलिए ओके, ठीक है स्टूडेंट, तो ये बहुत ही अच्छा सवाल है। राउल्ट्स लॉ काफी बार प्रीवियस ईयर्स पूछा गया क्वेश्चन है दो नंबर का, कि फ्रांस के एक वैज्ञानिक थे जिनका नाम क्या था, राउल्ट। इन्होंने कई सारे प्रयोग किए और उस प, उन प्रयोगों के फलस्वरूप बाष्पशील घटक के आंशिक वाष्पदाब और उसके मूल अंश के बीच जो है एक संबंध बनाया, एक रिलेशनशिप बनाया, एक रिलेशन बनाया, जिसे राउल्ट का नियम कहते हैं, ठीक है। ये राउल्ट्स लॉ जो है पांच नंबर का भी पूछा जाता है, उसमें पूरा डेरिवेशन है जब हम आपको बताएंगे। <clears throat> चलिए क्वेश्चन नंबर पांचवा, ये पांचवा जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन है कि अनुसंख्य गुणधर्म कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज क्या है। तो हम कहना चाहेंगे किसी आदर्श या तनु विलयन का वैसा गुणधर्म, किसी आदर्श या तनु विलयन का वैसा गुणधर्म जो विलयन में उपस्थित विलेय के कणों की संख्या पर निर्भर करता है, अनुसंख्य गुणधर्म कहलाता है। किसी आदर्श या तनु विलयन का वैसा गुणधर्म जो विलयन में उपस्थित विलेय के कणों की संख्या पर निर्भर करता है, अनुसंख्य गुणधर्म कहलाता है। और ये पांचवा क्वेश्चन था आज के इसके वीडियो की, आज के इस सेशन की। चलिए, उम्मीद है कि बिल्कुल आप लोग सेटिस्फाइड हो रहे होंगे। और मत-, मतलब हम लोग जो है ना सात सात छः छः सात सात क्वेश्चन का जो है वीडियो बनाएंगे और उम्मीद है कि पहला वीडियो देखने के बाद दूसरे वीडियो का जो है बेसब्री से इंतजार होगा। मुझे बताइएगा कि आपको दूसरा वीडियो कब चाहिए, नीचे कमेंट बॉक्स से कमेंट करिएगा। और Dream Classes को Subscribe कर दीजिए, देखिए नीचे रेड कलर का Subscribe लिखा हुआ है, Subscribe कर दीजिए। जैसे ही Subscribe करिएगा इस तरह का घंटी का बटन आएगा, इस पर भी क्लिक कर दीजिएगा। ये नोटिफिकेशन का बेल है। इससे क्या होता है ना कि जब भी हम कोई वीडियो डालेंगे आपके स्क्रीन पर एक नोटिफिकेशन चल जाएगा आपके फ़ोन पे, और उस नोटिफिकेशन पे क्लिक करिएगा वीडियो प्ले हो जाएगी। इसीलिए Subscribe करवाया जाता है बच्चों को। ऐसा मत सोचिएगा कि आप Subscribe करिएगा तो सरकार हमें पैसा देगी, यूट्यूब हमें पैसा देगी। ओके, क्वेश्चन नंबर छठा कि आदर्श विलयन को परिभाषित करें। तो हम कहना चाहेंगे कि वैसा विलयन जो सभी ताप एवं दाब पर राउल्ट के नियम का पालन करता है। और राउल्ट का नियम हम अभी अभी यहाँ पर आगे ऊपर बताएं, सॉरी ये ठीक है। हाँ, तो क्वेश्चन है कि आदर्श विलयन क्या है, उसे परिभाषित करें। तो वैसा विलयन जो सभी ताप, ऑल टेम्परेचर एंड प्रेशर, सभी ताप एवं दाब पर राउल्ट्स लॉ यानी राउल्ट के नियम का पालन करता है, आदर्श विलयन कहलाता है। ठीक है, और ये छोटे-छोटे ये टॉपिक्स हैं जिसको आप लिख लीजिएगा। ठीक है, ये थोड़ा सा रहेगा तो आपके नंबर नहीं कटेंगे। ओके, चलिए ये मिक्सिंग हमारा है। और एक क्वेश्चन और आज के इस क्लास में, आज के इस वीडियो में, क्वेश्चन नंबर सत-, सातवां कि विद्युत रासायनिक सेल को परिभाषित करें। और मैं चाहूँगा कि इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग अपना फीडबैक जरूर दें। प्लीज़ आप बताएं कि ये जो सात क्वेश्चन हमने बताया है आज के इस वीडियो में आपको कितना प्रभावित कर रहा है। क्या लगता है आपको कि Dream Classes आपको पूरी तैयारी करवा पाएगी? क्या लगता है कि आपको अच्छे मार्क्स हमारी टीम देख पाएगी? और क्या लगता है कि आपको Dream Classes का नोट्स खरीदना चाहिए या नहीं खरीदना चाहिए? नीचे कमेंट बॉक्स है, आप अपने विचार विमर्श करिए और आप अपना विचार जो है, अपना जो फीडबैक है, मैं चाहूँगा कि सभी स्टूडेंट्स अपना फीडबैक दें, चाहे वो अच्छा हो ख़राब हो, जो आपके मन में लगे। आप एक बार प्लीज़ नीचे कमेंट बॉक्स में सभी लोग कमेंट जरूर करिएगा कि आप क्या चाहते हो। ठीक है, आगे आपकी क्या गतिविधियां होनी चाहिए, आपका क्या रिएक्शन होना चाहिए। ठीक है, मैं बिल्कुल सभी स्टूडेंट के रिएक्शन का, सभी स्टूडेंट के फीडबैक का वेट करूंगा। फिलहाल हम लोग सातवें नंबर क्वेश्चन की ओर आ जाते हैं।
कहा गया विद्युत रासायनिक सेल को परिभाषित करें। वैसा सेल जिसके द्वारा रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है विद्युत रासायनिक सेल कहलाता है। यह आपने पढ़ा होगा रिएक्शन में भी कि वैसा सेल जिसके द्वारा रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है विद्युत रासायनिक सेल कहलाता है। और विद्युत रासायनिक सॉरी इसको सर्वप्रथम, ठीक है, गैल्वेनी और वोल्टा ने खोजा था, ठीक है। इसको सर्वप्रथम किसने खोजा था? गैल्वेनी और वोल्टा ने खोजा था। इन्हीं के नाम पर इन्हें गैल्वेनी या वोल्टीय सेल भी कहा जाता है, ठीक है। तो सभी के फीडबैक का बहुत बहुत इंतजार रहेगा। हम चाहेंगे कि हमारे सभी स्टूडेंट्स इसका आंसर दें और नोट्स आप बिल्कुल आंख मूंद कर खरीदिए, ठीक है। बिल्कुल आपको ये नोट्स आपके फ्यूचर को प्रभावित करेगा और एक अच्छे मार्ग की ओर आपको लेकर चलेगा। ओके, मिलते हैं अगले वीडियो में। अगला जो आपका ले क्वेश्चन नंबर आठ से लेकर पंद्रह यानी सात क्वेश्चन फिर अगले वीडियो में हम लेकर आएंगे आपके लिए। लेकिन ये तभी पॉसिबल है जब आप अपना नीचे कमेंट बॉक्स में काफ़ी सारे कमेंट करके अपना फीडबैक दोगे कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। Bye bye, take care, good night. Hello students, welcome to Dream Classes. तो जैसा कि आपको पता है कि हम लोग 100 शॉर्ट क्वेश्चन लेकर आ रहे हैं क्लास ट्वेल्थ के एग्ज़ाम के लिए। जो बच्चे इस बार ट्वेल्थ का एग्ज़ाम देने वाले हैं उनके लिए हम 100 शॉर्ट क्वेश्चन Chemistry के 100 शॉर्ट क्वेश्चन लेकर आ रहे हैं, ठीक है। तो आज की ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आज हम लोग क्वेश्चन नंबर आठ से चलेंगे और ये दूसरा वीडियो है शॉर्ट क्वेश्चन का। पहले वीडियो में हमने सात क्वेश्चन जो है वो बच्चों को प्रोवाइड कर दिया था। उम्मीद है अच्छा खासा फीडबैक भी आया, अच्छे खासे कमेंट्स आए और उनके कमेंट्स को मद्देनज़र रखते हुए ये हमने दूसरी वीडियो बना दी। तो चलिए शुरुआत करते हैं। उम्मीद है कि बहुत ही मज़ा लगेगा ये दूसरा वीडियो भी। आ, बिल्कुल एक्टिविटी बना के रखिए, कंटिन्यूटी बना के रखिए Dream Classes पे। Subscribe नहीं किया है अगर आपने कभी Dream Classes को तो नीचे रेड कलर का एक Subscribe बटन दिख रहा है, क्लिक करके नोटिफिकेशन का बेल आएगा घंटा का इस तरह का बना हुआ, इस पर भी क्लिक कर दीजिएगा। इससे क्या होता है कि जब भी हम कोई वीडियो आपके लिए बनाएंगे ना तो उसका नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पे चला जाएगा, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं टॉपिक को और ये हमारा टॉपिक है क्वेश्चन नंबर आठवां, मानक इलेक्ट्रोड विभव क्या है, ठीक है। मानक इलेक्ट्रोड विभव क्या है, तो हम कहना चाहेंगे कि एक अर्ध सेल में एक अर्ध सेल में दो सौ अंठानवे केल्विन ताप पर एक मोल लीटर सांद्रता के धातु आयन विलयन का इलेक्ट्रोड विभव मानक इलेक्ट्रोड विभव कहलाता है, ठीक है। आ, इस वीडियो की सबसे बड़ी खासियत ये है कि हम जब भी क्वेश्चन लेकर आते हैं तो वो खास होता है, गैस होता है। और दूसरी बात कि इस क्वेश्चन के जो लैंग्वेज होते हैं वो अदरवाइज बुक के लैंग्वेज से काफ़ी सटीक होता है, मतलब हम लोग अपना खुद का लैंग्वेज यूज करते हैं, ठीक है। चलिए आठ क्वेश्चन हो गए, अब हम लोग नवे क्वेश्चन की ओर आते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन, लवण सेतु क्या है, इनके कार्यों को लिखें। बहुत ही मजेदार प्रश्न है कि लवण सेतु क्या है, इनके कार्यों के लिए, इनके कार्यों को लिखें। तो हम कहना चाहेंगे कि लवण सेतु प्रतिलोम यू आकार की कांच की एक नली होती है। किस तरह की होती है? यू आकार की, ऐसे, ठीक है। लवण सेतु प्रतिलोम यू आकार की कांच की एक नली होती है जो दोनों अर्ध सेलों को जोड़ती है, ठीक है। ये क्या करती है? दोनों अर्ध सेलों को जोड़ता है। इसमें अक्रिय विद्युत अपघट्य जैसे potassium chloride, ammonium chloride, ammonium nitrate का संतृप्त विलयन भरा होता है। इसके कार्य इस प्रकार है, ठीक है। लवण सेतु के कार्य वगैरह भी है, पूछता है आपको, चार विकल्प दे देंगे कि ये इनमें से कौन लवण सेतु के कार्य हैं, कौन लवण सेतु के कार्य नहीं है, ठीक है। तो चलिए हम अपने इनके कार्यों को देखते हैं। आ, पहला जो कार्य है लवण सेतु का है कि लवण सेतु दोनों अर्ध सेलों को जोड़ता है। ये सबसे पहला काम है लवण सेतु का। यह आंतरिक सेल परिपथ को पूर्व करता है, ठीक है, ये पूर्ण करता है, सॉरी ये पूर्व नहीं होना चाहिए, यहाँ पे पूर्ण होना चाहिए, ठीक है। ये आंतरिक सेल परिपथ को पूर्ण करता है, ठीक है। यह दोनों अर्ध सेलों के वैद्युत अपघट्य के उदासीनता को कायम रखता है, ठीक है। तो ये लवण सेतु के तीन कार्य थे, ठीक है। और आपको बिल्कुल हम अपना व्हाट्सएप नंबर शेयर कर देते हैं ताकि बच्चों को कोई परेशानी ना हो इस बार बोर्ड के परीक्षा में, ठीक है। क्योंकि आपको पता है कि Dream Classes guess question, important question का नोट्स देती है बच्चों को, तो बच्चे चाहे तो यहाँ से आप परचेज कर सकते हो, ठीक है। जेन्युइन टीम है, 2016 से बच्चों के लिए वीडियोस बना रही है, वेरीफाइड हो चुकी है, तीन लाख बच्चे हमारे साथ जुड़ चुके हैं कंटिन्यू, तो बिल्कुल ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट, लवण सेतु हो गया। अब हम लोग डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर दस पे कि फैराडे के विद्युत अपघटन के नियमों को लिखें। फैराडे के विद्युत अपघटन के क्या-क्या नियम हैं, इसकी चर्चा हम करेंगे, ओके। तो कहा गया है कि किसी विद्युत अपघट्य में प्रवाहित विद्युत आवेश और इलेक्ट्रोड पर मुक्त पदार्थ के मात्रा के बीच फैराडे ने एक संबंध दिया और जिसे फैराडे का विद्युत अपघटन का नियम कहते हैं, ठीक है। किसी विद्युत अपघट्य में प्रवाहित विद्युत आवेश और इलेक्ट्रॉन पर, सॉरी, इलेक्ट्रोड पर मुक्त पदार्थ के बीच या इलेक्ट्रोड पर मुक्त पदार्थ के मात्रा के बीच, फैराडे एक वैज्ञानिक थे, उन्होंने संबंध दिया, रिलेशन दिया, जिसे फैराडेज विद्युत अपघटन, सॉरी, जिसे फैराडे का विद्युत अपघटन नियम कहते हैं, ठीक है। कॉन्सेप्ट क्लियर, डाउट क्लियर, बढ़े आगे, चलिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह। इसके, इस वीडियो के मैं बार बार बात कर रहा हूँ कि सबसे बड़ी विशेषता यह है ना कि सभी क्वेश्चन का जो लैंग्वेज होता है वो खुद का लैंग्वेज होता है, किताबी लैंग्वेज पे हम लोग भरोसा नहीं करते हैं, ठीक है। विद्युत रासायनिक तुल्यांक क्या है? तो हम कहना चाहेंगे कि किसी विद्युत अपघट्य में एक एम्पियर विद्युत धारा या कूलाम्ब आवेश एक सेकेंड के लिए प्रवाहित किया जाता है, ठीक है। एक बार फिर से मैं इसे बोलता हूँ, हाईलाइटेड है। कह रहा है कि विद्युत, किसी विद्युत अपघट्य में एक एम्पियर विद्युत धारा या, या कूलाम्ब आवेश एक सेकेंड के लिए प्रवाहित किया जाता है तो इलेक्ट्रोड पर मुक्त हुए पदार्थ की मात्रा जो है वो रासायनिक तुल्यांक कहलाता है, ठीक है स्टूडेंट्स। इस तरह की प्रक्रियाएं होती है और ये लास्ट में हमारा रासायनिक तुल्यांक कहलाएगा। क्वेश्चन नंबर बारह की ओर आते हैं कि सेल स्थिरांक को प्रभास, परिभाषित करें, सॉरी सेल स्थिरांक को परिभाषित करें। तो हम कहना चाहेंगे कि किसी सेल के दो समानांतर इलेक्ट्रॉन के बीच की दूरी और इलेक्ट्रोड के अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल के रेशियो को, अनुपात को सेल स्थिरांक कहा जाता है। ओके स्टूडेंट्स, बहुत ही आ, सुंदर क्वेश्चन है, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है कि सेल स्थिरांक को परिभाषित करें। तो हम कहना चाहेंगे कि किसी सेल के दो समानांतर इलेक्ट्रॉन के बीच की दूरी, ठीक है, दो समानांतर, ठीक है, इस तरह के दो समानांतर इलेक्ट्रॉन के बीच की जो दूरी है, ठीक है, और इलेक्ट्रोड के अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल के रेशियो को, अनुपात को सेल स्थिरांक कहा जाता है, ठीक है। <clears throat> अगला सवाल कि शून्य कोटि की अभिक्रिया क्या है? शून्य कोटि की अभिक्रिया क्या है? तो इसका हम एक सटीक जवाब देना चाहेंगे कि वैसी रासायनिक अभिक्रिया जिसमें अभिकारक के सांद्रता की घात शून्य को बराबर होता है, ठीक है, शून्य कोटि की अभिक्रिया कहलाती है। बहुत ही अच्छा सवाल है और इसका लैंग्वेज जो है ना ये उससे भी अच्छा है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो मैं बार बार बोल रहा हूँ कि आप Dream Classes पे अच्छे से पढ़ो। यहाँ पे टेंथ और ट्वेल्थ की पूरी पूरी तैयारी होती है और ट्वेल्थ के बाद भी एसएससी बैंक रेलवे का मैं एक स्पेशलिस्ट टीचर हूँ, तो उम्मीद है कि वहाँ पर भी एक बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से आपको पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो शून्य कोटि की अभिक्रिया हो गई। और Dream Classes पर ट्वेल्थ में अगर दो से ढाई महीने में पूरी तैयारी करनी हो तो हमारे Dream Classes के नोट्स को खरीद सकते हैं, जिसमें हम बिल्कुल ही कम क्वेश्चंस गैस करके देते हैं और वो सभी क्वेश्चन आपको एग्जाम में आएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर चौदह कि परासरण को परिभाषित करें। वैसी प्रक्रिया जिसमें अर्धपारगम्य झिल्ली से होकर विलायक के अणु शुद्ध विलायक से विलयन की ओर या तनु विलयन से सांद्र विलयन की ओर स्वतः, स्वतः मतलब खुद प्रवाह कर जाती है, परासरण कहलाता है, ठीक है। वैसी अभिक्रिया जिसमें अर्धपारगम्य झिल्ली से होकर, अर्धपारगम्य झिल्ली मतलब जो हल्का सा होता है ना उस तरह का, से होकर विलायक के अनुशुद्ध विलायक के शुद्ध विलायक से विलयन की ओर या तनु विलयन से सांद्र विलयन की ओर स्वतः यानी पुनः स्वतः मतलब खुद ही प्रवाह कर जाती है, परासरण कहलाता है। ठीक है, उम्मीद है कि ये छोटी सी वीडियो बहुत पसंद आई होगी आपको। दो पार्ट क्लियर हो गए, तीसरा पार्ट चाहिए प्लीज़ हम चाहेंगे नीचे कमेंट बॉक्स दिख रहा है, हजारों हजार की संख्या में बच्चे एसएमएस करें, कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, अपना फीडबैक दें कि ये जो चौदह क्वेश्चन आपने पढ़ा, ठीक है, इन चौदह क्वेश्चन को पढ़ने के बाद क्या माइंड लग रहा है, फ्रेश लग रहा है, और भी क्वेश्चन चाहते हो, क्योंकि हमने तो प्रॉमिस किया है कि हम 100 क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सॉरी 100 शॉर्ट क्वेश्चन देंगे, तो अभी तो 14 ही खत्म हुआ। तो ये हम आपको देंगे किस बात के लिए, ये देंगे तभी जब आप या तो आप नोट्स खरीद लो, उसमें मिल जाएगा, 100 क्वेश्चन लिखा हुआ रहेगा, किताब की तरह हम बना के देंगे। ये जो आपको दिख रहा है ना, इसी तरह से नोट्स खुलेगा आपके फ़ोन में, अप डाउन हो रहा है ना ये, इसी तरह से। और नहीं तो फिर वीडियोज़ की वेट करो, ठीक है। और वीडियोज़ जल्दी जल्दी चाहिए तो नीचे कमेंट बॉक्स में हज़ारों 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 बच्चे कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे, वीडियो जल्दी जल्दी मिल जाएगी, ठीक है। बाय बाय स्टूडेंट्स, मिलते हैं अगले वीडियो में आपसे। Hello students, welcome to Dream Classes. और आज की ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज की इस वीडियो में हम लोग Chemistry के कुछ इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन का डिस्कस करने वाले हैं, लघु उत्तरीय प्रश्नों के। आ, इन सभी क्वेश्चंस की सबसे बड़ी खासियत ये है कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और Dream Classes के थ्रू ऑब्वियसली मैंने इस इन सभी क्वेश्चंस को गेस करके बनाया है और उम्मीद है कि ये सभी क्वेश्चंस इस बार बोर्ड के एग्जाम में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो उम्मीद है कि आप इस वीडियो को स्टार्टिंग टू एंड तक देखिएगा। दो ले आई मीन दो वीडियो हमने ऑलरेडी इस, इस पे बना दिया है। ये तीसरी वीडियो है जिसमें हम क्वेश्चन नंबर पंद्रह से चलेंगे। तो चौदह क्वेश्चन अगर आपने नहीं देखा है तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया गया है, बिल्कुल देख लीजिएगा। और हाँ, अगर अच्छा लगे तो बिल्कुल एक लाइक बनता है और एक शेयर बनता है। और साथ ही साथ अपने आप हमारे चैनल को भी Subscribe कर दीजिए, Dream Classes को। नीचे रेड कलर का लिखा होगा Subscribe, आप उसको ब्लैक कर दीजिए और एक नोटिफिकेशन का बेल दबा दीजिए। Subscribe करने से क्या होता है ना कि जब भी कोई वीडियो बनाएंगे तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास चला जाएगा। बिल्कुल शुरू करते हैं और बिल्कुल उम्मीद है कि वीडियो को स्टार्टिंग टू एंड तक जरूर देखिएगा, ठीक है। ये सभी क्वेश्चंस बोल्ड मॉडल क्वेश्चन है इस बार के बोर्ड के एग्जाम के लिए। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, अर्धपारगम्य झिल्ली क्या है? <clears throat> तो हम कहना चाहेंगे कि वैसी झिल्ली जिससे सिर्फ विलायक के अणु प्रवाह करते हैं, मतलब पार करते हैं, अर्धपारगम्य झिल्ली कहलाता है। बिल्कुल सटीक आंसर हम लोग लिखते हैं, किताबी लैंग्वेज हम लोग बहुत कम यूज़ करते हैं, ठीक है, खुद का लैंग्वेज यूज़ करते हैं। उससे क्या होता है, बच्चे जो है उनको समझने में थोड़ी कठिनाइयाँ कम होती है। तो अर्धपारगम्य झिल्ली वैसी झिल्ली जिससे सिर्फ विलायक के अणु प्रवाह करते हैं, आई मीन प्रवाहित होते हैं, अर्धपारगम्य झिल्ली कहलाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन कि परासरण परासरण दाब क्या है? तो हम कहना चाहेंगे कि परासरण को रोकने के लिए लगाया गया बा, बाहरी दाब परासरण दाब कहलाता है। इसे आ, पाई, ठीक है, इसे पाई से सूचित किया जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि परासरण दाब क्या है। तो कहेंगे कि परासरण को रोकने के लिए लगाया गया जो बाहरी दाब है ना, बाहरी प्रेशर है, वो आपका परासरण दाब कहलाता है और इसे हम लोग पाई से डिनोट करते हैं। ये क्वेश्चन पूछेगा बिल्कुल, ठीक है। ये आपका एक नॉर्मल सॉरी ऑब्जेक्टिव का रूप ले लेगा। यहाँ से छोटे छोटे जो बातें होती है जिसको आप अच्छे से ध्यान से देखिए। उल्टा परासरण क्या है, अब इसके बारे में देखते हैं। कह रहा है कि यदि विलयन पर <clears throat> यदि विलयन पर उसके परासरण दाब से अधिक दाब प्रयुक्त करें, मतलब अगर कोई विलयन हो जो उस पर परासरण दाब लग रहा है उससे अधिक दाब प्रयुक्त करें तो अर्ध का अर्धपारगम्य झिल्ली से विलयन के विलायक का बहाव शुद्ध बिल एक सेकेंड शुद्ध विलायक की ओर होने लगता है। इस प्रक्रिया को उल्टा परासरण, ठीक है, जिसको हम लोग प्रतिलोम परासरण भी कहते हैं, ठीक है। एक बार इसको हम फिर से बोलना चाहेंगे क्योंकि थोड़ा सा यहाँ पे वो कुछ पॉपअप आ गया था। कह रहा है कि यदि विलयन पर उसके परासरण दाब से अधिक दाब जो है, मतलब जितना परासरण दाब लगना चाहिए उससे अधिक दाब प्रयुक्त करे तो अर्धपारगम्य झिल्ली से विलयन, अर्धपारगम्य झिल्ली के विलयन से विलायक का दाब बहाव जो है वो बिल्कुल, ठीक है, शुद्ध विलायक की ओर होने लगता है और इसी प्रक्रिया को हम उल्टा परासरण या प्रतिलोम परासरण कहते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 18 की ओर हम लोग एंट्री करते हैं और ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है कि कोलाइड क्या है। बहुत बार पूछा गया सवाल है, प्रीवियस ईयर्स काफ़ी बार पूछे गए छोटे छोटे प्रश्नों में कि कोलाइड क्या है। ये सभी क्वेश्चंस आपको बोर्ड के एग्जाम में दो नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे और बिल्कुल उम्मीद है कि आपसे ये प्रश्न छूटना नहीं चाहिए इस बार बोर्ड के एग्जाम में। वैसा पदार्थ जो वनस्पति झिल्ली या जंतु झिल्ली के द्वारा आसानी से विस्तृत नहीं होता है, मतलब वैसे पदार्थ, एक वनस्पति झिल्ली होती है, ठीक है, वनस्पति के द्वारा, और एक जंतु की झिल्ली होती है के द्वारा आसानी से विस्तृत नहीं होता है, कोलाइड कहलाता है। जैसे गोंद, ठीक है, स्टार्च, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, ये सब किनके उदाहरण है? कोलाइड के उदाहरण है। प्रश्न प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे ऑब्जेक्टिव में कि गोंद कोलाइड का उदाहरण है या नहीं, यस या नो, मतलब इस तरह के सवाल। चार विकल्प दिए रहेंगे कि कौन एक कोलाइड का उदाहरण नहीं है। तो बिल्कुल वैसे पदार्थ जो वनस्पति झिल्ली या जंतु झिल्ली के द्वारा आसानी से विस्तृत नहीं होता है कोलाइड कहलाता है। जैसे गोंद, स्टार्च, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन इत्यादि वगैरह वगैरह बहुत सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 19 की अगर हम डिस्कस करें कि क्रांतिक ताप को परिभाषित करें तो कहेंगे वह न्यूनतम ताप जिसके ऊपर किसी गैस को द्रवित नहीं किया जा सकता है, वह न्यूनतम ताप जिसके ऊपर किसी गैस को हम द्रवित नहीं कर सकते हैं, चाहे दाब कितना ही अधिक क्यों ना हो, क्रांतिक ताप कहलाता है, ठीक है। क्रांतिक ताप को परिभाषित करना है और इसका एक सटीक लैंग्वेज हम कहेंगे कि वह न्यूनतम ताप जिसके ऊपर किसी गैस को हम द्रवित बिल्कुल भी नहीं कर सकते हैं, चाहे दाब जो है, प्रेशर जो है वो कितना ही अधिक क्यों ना हो, क्रांतिक ताप कहलाता है। ठीक है, बिल्कुल कॉपी में बिल्कुल नोट करिएगा। और अगर आप इस बार इग्नोर कर रहे हो, क्योंकि ये जो क्वेश्चंस आपको दिख रहा है ना स्क्रीन पे, ये खुद का लैंग्वेज है हमारा, ठीक है, किताबी लैंग्वेज बहुत कम यूज़ करते हैं, मैंने अभी अभी आपको बताया। और बिल्कुल किताबों के लैंग्वेज को अगर आप यूज़ करते हो ना तो आपको नंबर कम मिलेगा। यहाँ का लैंग्वेज अगर आप यूज़ करोगे तो आपको मार्क्स अच्छे मिलेंगे, क्योंकि ये खुद का लैंग्वेज है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी कि भौतिक अधिशोषण क्या है? तो कहेंगे कि जब अधिशोषण की सतह पर अधिशोषण भौतिक पर जैसे वी डब्ल्यू पी द्वारा बंधे होते हैं, भौतिक अधिशोषण कहलाता है। ठीक है, कि जब अधिशोषक की सतह पर, ठीक है, अधिशोषक, सॉरी मैंने यहाँ अधिशोषण बोल दिया था, कि जब अधिशोषक की सतह पर अधिशोषण भौतिकी भौतिक पर जैसे वी डब्ल्यू पी द्वारा बंधे होते हैं तो ये हमारा भौतिक अधिशोषण कहलाता है। बिल्कुल कॉपी में नोट करिएगा। ठीक है, अब हम सवाल पढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर इक्कीस की अधिशोषण क्या है? तो कहेंगे किसी ठोस या द्रव के सतह के ऊपर, जी हाँ स्टूडेंट्स, किसी ठोस या द्रव के सतह के ऊपर द्रव या गैस के अणुओं का सांद्रण बढ़ने की प्रक्रिया अधिशोषण की प्रक्रिया सदैव ऊष्माक्षेपी होती है। ठीक है, तो सवाल है कि अधिशोषण क्या है? तो किसी ठोस या द्रव के सतह के ऊपर द्रव या गैस के अणुओं को का सांद्रण बढ़ने की प्रक्रिया अधिशोषण की प्रक्रिया, और ये जो है इस तरह की प्रक्रिया जो होती है वो ऊष्माक्षेपी सदैव होती है। ठीक है, बिल्कुल नोट करिएगा। ये जो आपको 23 नंबर दिख रहा है ये मोस्ट हाईलाइटेड है, लेकिन पहले हम लोग 22 पर डिस्कस करेंगे कि ताप गुणांक को परिभाषित करेंगे। तो हम कहेंगे कि किसी अभिक्रिया के 10 डिग्री सेल्सियस ताप के अंतर पर मापे गए वेग स्थिरांक का जो रेशियो होता है उसको हम ताप गुणांक कहते हैं, और ताप गुणांक के बराबर प्लस माइनस प्लस टेन, ठीक है, ये हमारा होगा। और इस चीज़ को और यहाँ पर हम लोग लिखेंगे कि के टी जो आपका होता है two ratio three, sorry two by three के रूप में रहता है, ठीक है, टू या थ्री रहेगा, ठीक है। तो ये सभी चीज़ें जो है हम आपको न्यूमेरिकल्स में अच्छे से सेटिस्फाइड कर पाएंगे। यहाँ तो बस नॉर्मली आपको रटना है और थोड़ा थोड़ा समझना है, बस काम इसी इतना में ही काम चल जाएगा, ठीक है। और ये जो हम आपको क्वेश्चन दिखा रहे हैं कि ये जो है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि प्रथम कोटि के अभिक्रिया क्या है, ठीक है। तो चलिए पहले हम देख लेते हैं कि प्रथम कोटि की अभिक्रिया क्या है। तो कहेंगे कि वैसी रासायनिक अभिक्रिया जिसमें अभिक्रिया का वेग अभिकारक के सांद्रण के प्रथम घात के समानुपाती होता है। वैसी अभिक्रिया जिसमें अभिक्रिया का वेग जो होता है वो अभिकारक के सांद्रण के प्रथम घात के समानुपाती होता है, प्रथम कोटि की अभिक्रिया कहलाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि वैसी अभिक्रिया जिसमें अभिक्रिया का वेग जो होता है वो अभिकारक के सांद्रण के प्रथम घात के समानुपाती होता है, प्रथम कोटि की अभिक्रिया कहलाता है, ठीक है। और ये जो आपको 24 दिखा रहे हैं मोस्ट हाईलाइटेड क्वेश्चन है कोलरॉस लॉ, ठीक है। कोलरॉस के नियमों को लिखो। तो एक वैज्ञानिक थे कोलरॉस, पढ़िए पहले पढ़ते हैं इसके बारे में इन्होंने क्या कहा है कि कोलरॉस ने सन 1876 ईस्वी में लवणों के ऐसे युग्म के अतितनु विलयन के मोलर चालकत्व का अध्ययन किया जिसमें एक आयन दोनों में उभयनिष्ठ होता है, ठीक है। ये देखिए दोनों में उभयनिष्ठ, इधर Cl है उधर SO4 है, यहाँ K है, ठीक है, दोनों में है NaCl तो यहाँ Na है, NaNO3 तो N3 यहाँ पर है, ठीक है। तो दोनों में मतलब उभयनिष्ठ मतलब दोनों में है। कोलरॉस एक वैज्ञानिक थे जिन्होंने सन 1876 ईस्वी में लवणों के ऐसे युग्मों के अतितनु विलयन के मोलर चालकत्व का अध्ययन किया जिसमें एक आयन दोनों में उभयनिष्ठ होता है। देखिए दोनों में है उभयनिष्ठ, ठीक है। NaCl तो यहाँ Cl है, Na2SO4 तो यहाँ SO4 है, KBr तो यहाँ K है, NaCl तो इधर Na है, NaNO3 तो N3 यहाँ पर है, ठीक है। ये दोनों में उभयनिष्ठ है मतलब समान है, ठीक है। इसे हम कोलरॉस के नियम को कहेंगे और ये कब किया गया था, 1876 में। अब क्वेश्चन नंबर 25 की ओर हम लोग आते हैं। ये बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि फैराडे के विद्युत अपघटन के दूसरे नियम को लिखें। तो हम कहेंगे कि विभिन्न वैद्युत अपघटन के घोल से समान विद्युत की मात्रा प्रवाहित करने पर इलेक्ट्रॉन पर मुक्त पदार्थ की मात्रा उसके रासायनिक तुल्यांक के समानुपाती होता है। फैराडे का विद्युत अपघटन का तृतीय नियम कहलाता है। लेकिन हालांकि हमने तो द्वितीय की बात की थी। यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है, ठीक है, वो हम लोग देख लेंगे थोड़ा सा। फिलहाल इस क्वेश्चन आई मीन इसको थोड़ा सा हम देख लेंगे। ऐसा करिए ना, फैराडे का सेकेंड लॉ जो है, दूसरे अपघटन का जो दूसरा नियम है, इसे आप अपने बुक से लिख लो अच्छे से, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछता है यहाँ से सवाल, ठीक है। तो फैराडे का आप अच्छे से लिख लो, उसके बाद बाकी डिस्कस हम लोग करेंगे 25 के बाद जो हम लोग करेंगे अगले वीडियो में, ठीक है। यहाँ पे मैं मान रहा हूँ छोटा सा मिस्टेक्स हो गया है, वो इंसान ही है हम लोग, ठीक है। तो आप इतनी गलतियों को समझदार हो, आप समझ सकते हो। तो बाकी जो डिस्कस है वो हम बाद में करेंगे, फिलहाल इसे आप अपनी कॉपी में नोट कर लो। 25 क्वेश्चन हो चुके हैं, 1 से 25 तक जल्दी से नोट कर लीजिए, आगे अगली वीडियो में हम लोग देखेंगे।
Hello students, welcome to Dream Classes. आज आपके लिए मैं Chemistry में शॉर्ट क्वेश्चन लेके आया हूँ और ये शॉर्ट क्वेश्चन जो है आपके एग्जामिनेशन के लिए काफ़ी वीवीआई साबित होगा। जैसा कि देखिए, आपका पहला ही क्वेश्चन ना बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है बच्चों। इस तरह का क्वेश्चन अधिकांशतः यानी अक्सर बार बार एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। कहता है वैद्युत अपघटनी सेल को परिभाषित करें। ठीक है, वैद्युत अपघटनी सेल को परिभाषित करें। अब मैं उसकी डिफिनेशन बताने वाला हूँ। वैसा सेल जिसकी सहायता से विद्युत ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है वैद्युत अपघटनी सेल कहलाता है। अब वैद्युत अपघटनी सेल में दो इलेक्ट्रोड होते हैं। ठीक है, तो ये हमारा था पहला क्वेश्चन का डेरिवेशन। ये शॉर्ट क्वेश्चन है बच्चों। ठीक है, तो वैद्युत अपघटनी सेल की डिफिनेशन हमने देखा और आपके स्क्रीन बोर्ड पर ना दूसरा नंबर क्वेश्चन दिख रहा होगा। ठीक है, ये हमारा ना इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का काफ़ी बेहतरीन क्वेश्चन है बच्चों कि नर्न्स्ट समीकरण क्या है। ठीक है, तो ये ना ये इस पर हमारे एग्जामिनेशन में न्यूमेरिकल्स भी आते हैं पाँच नंबर का, याद रखिएगा। नर्न्स्ट समीकरण पर बेस्ड पाँच नंबर का न्यूमेरिकल आता है। तो ज़रा देखते हैं कि नर्न्स्ट समीकरण है क्या, उसके बारे में देखते हैं, इसकी व्याख्या क्या है। कहता है किसी विद्युत रासायनिक सेल के इलेक्ट्रोड विभव, ताप एवं अभिकारक तथा प्रतिफल के सांद्रता पर निर्भर करता है। यानी नर्न्स्ट समीकरण जो है ना, विद्युत रासायनिक सेल के इलेक्ट्रोड विभव, ताप एवं अभिकारक तथा प्रतिफल के सांद्रता पर निर्भर करता है, जो नर्न्स्ट समीकरण के सहायता से प्राप्त किया जाता है। ठीक है, तो ये हमारा काफ़ी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और एग्जामिनेशन के लिए बच्चों। ठीक है, तो चलिए अब देखते हैं कि हमारा अगला क्वेश्चन क्या है और क्या होना चाहिए। तो देखिए अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन बोर्ड पर दिख रहा होगा। कहता है पेंटीकरण को परिभाषित करें, यानी कि पेंटीकरण को डिफाइन करना है। कहता है किसी ताजे अपक्षेप को वैद्युत अपघटन की थोड़ी सी मात्रा की उपस्थिति में परिक्षेपण माध्यम के साथ मिलाकर कोलाइड बनाने की विधि पेंटीकरण के लिए विधि को पेंटीकरण कहते हैं, सॉरी। ठीक है, जरा फिर से इसको देखते हैं। कहता है किसी ताजे अवक्षेप को वैद्युत अपघटन की थोड़ी सी मात्रा की उपस्थिति में परिक्षेपण माध्यम के साथ मिलाकर कोलाइड बनाने की विधि को विधि को पेंटीकरण के लिए जिस पदार्थ का प्रयोग किया जाता है वह पेंटीकरण कहलाता है। ठीक है, ये तो हमारा था दूसरा शॉर्ट क्वेश्चन। अब हम देखते हैं कि तीसरा हमारा शॉर्ट क्वेश्चन क्या है और उसकी व्याख्या देखते हैं। तो जैसा कि आपके स्क्रीन बोर्ड पे दिख रहा होगा, ठीक है, कि ब्राउनी गति क्या है। इस गति का अब इसकी व्याख्या देखते हैं। कहता है इस गति का सर्वप्रथम अध्ययन रॉबर्ट ब्राउन ने किया था। इसके अनुसार कोलाइडी विलयन में कोलाइडी ऊर्जा का निरंतर अनियमित टेढ़ी मेढ़ी गति को ब्राउनी गति कहा जाता है। यानी कोलाइड विलयन में जो ऊर्जा का निरंतर अनियमित जिगजैग डायरेक्शन में जो गति होती है उसी को हम ब्राउनी गति कहते हैं। ठीक है, और इसका सर्वप्रथम अध्ययन रॉबर्ट ब्राउन ने किया था। चलिए अब हम देखते हैं कि अगला क्वेश्चन हमारा क्या है। तो जैसा कि देखिए आपके स्क्रीन बोर्ड पे दिख रहा होगा, कहता है वैद्युत कण संचरण क्या है। तो जरा इसकी व्याख्या देखते हैं। कहता है कोलाइडी कण विद्युत आवेशित होता है और विद्युत क्षेत्र में ये कण विपरीत आवेश वाले इलेक्ट्रोड की ओर गमन करते हैं। तो विद्युत क्षेत्र के प्रभाव में कोलाइडी कणों का विपरीत आवेश वाले इलेक्ट्रोड की ओर अभिगमन वैद्युत कण संचरण कहलाता है। ठीक है, जरा इसको फिर से देखते हैं। कहता है जरा इसको समझिएगा। कहता है कोलाइडी कण विद्युत आवेशित होता है और विद्युत क्षेत्र में ये कण विपरीत आवेश वाले इलेक्ट्रोड की ओर गमन करते हैं। तो विद्युत क्षेत्र के प्रभाव में कोलाइडी कणों का विपरीत आवेश वाले इलेक्ट्रोड की ओर अभिगमन वैद्युत कण संचरण कहलाता है। ये था हमारा वैद्युत कण संचरण की व्याख्या। अब देखते हैं कि अगला क्या है। ये ना बच्चों काफ़ी V V I top most question है बच्चों, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी है कि टिंडल प्रभाव को लिखें। ठीक है, टिंडल प्रभाव क्या है इसके बारे में ज़रा देखते हैं, जानते हैं। कहता है कि टिंडल प्रभाव क्या है। कहता है इसका अध्ययन सर्वप्रथम फैराडे ने किया था और इसका विस्तार पूर्वक अध्ययन टिंडल ने किया। ठीक है, तो कहता है अब इसके बारे में देखते हैं। कहता है कि कोलाइडी विलयन द्वारा प्रकाश का प्रकीर्णन ही टिंडल प्रभाव कहलाता है। यानी कोलाइडी विलयन द्वारा प्रकाश का प्रकीर्णन ही टिंडल प्रभाव कहलाता है। कहता है जब प्रकाश, जब कोलाइडी विलयन में प्रकाश की किरणों को भेजा जाता है, जब कोलाइडी विलयन में प्रकाश की किरणों को भेजा जाता है तो कोलाइडी कणों के द्वारा प्रकाश का प्रकीर्णन हो जाता है। जरा समझिएगा इसको। कहता है कि जब कोलाइडी विलयन में प्रकाश की किरणों को भेजा जाता है तो कोलाइडी कणों के द्वारा प्रकाश का प्रकीर्णन हो जाता है। इस घटना को ही हम टिंडल प्रभाव कहते हैं। ये तो था हमारा टिंडल प्रभाव की व्याख्या, और ये भी काफ़ी बेहतरीन क्वेश्चन में से एक है बच्चों। ठीक है, चलते हैं आगे देखते हैं कि अगला क्वेश्चन क्या है, ठीक है। तो ये भी काफ़ी वीवीआई क्वेश्चन में से एक है। अब इसका देखते हैं कि अगला प्रश्न हमारे लाइव सेशन का क्या है। तो कहता है ना कि कहता है कि निक्षालन को परिभाषित करें। कहता है, अब इसके बारे में देखते हैं कि यह अयस्कों की सांद्रण करने की एक रासायनिक विधि है। निक्षालन जो है अयस्कों के सांद्रण करने की एक रासायनिक विधि है। कहता है कि सामान्यतः निक्षालन के द्वारा वैसे अयस्कों का सांद्रण किया जाता है जो किसी उपयुक्त विलायक में विलय होता है परंतु अशुद्धि अभिक्रिया नहीं करता है। ये बात आप दिमाग में बैठा लो कि निक्षालन जो है अयस्कों की एक सांद्रण करने की एक रासायनिक विधि है। और इसके बारे में थोड़ा देखते हैं। कहता है कि सामान्यतः निक्षालन के द्वारा वैसे अयस्कों का सांद्रण सांद्रण किया जाता है जो किसी उपयुक्त विलायक में विलय हो, होता है परंतु अशुद्धि अभिक्रिया नहीं करता है, ठीक है। तो जरा देखते हैं कि अगला क्या है। तो अगला ना काफ़ी टॉप मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन है बच्चों। अगला जो है टॉप मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन है, कहता है जारन या भर्जन को परिभाषित करें, ठीक है। इस तरह का क्वेश्चन अक्सर एग्जामिनेशन में पूछता है। तो अब इसका हम व्याख्या देखते हैं। कहता है अयस्क को वायु की उपस्थिति में उसके द्रवणांक से कम ताप तक गर्म करने की प्रक्रिया भर्जन कहलाता है। इस प्रक्रिया में अयस्क में उपस्थित अधातु अशुद्धियाँ ऑक्साइड के रूप में बाहर निकल जाता है तथा धातु के सल्फाइड का परिवर्तन धातु के ऑक्साइड में हो जाता है।
और देखिए इस तरह का आपका समीकरण है कि हमारा जिंक सल्फाइड यदि ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करता है तो हमारा मेटल ऑक्साइड और SO2 गैस देता है, ठीक है। तो जैसा कि आपका इसमें कहता है कि धातु के सल्फाइड अयस्क यानी कि ZnX का परिवर्तन ना बच्चों यहाँ जिंक ऑक्साइड यानी धातु के ऑक्साइड में हो जाता है। तो इस तरह की क्रिया जारन या भर्जन कहलाती है। तो आज हमने प्रयास किया, ठीक है, कि हमारा Chemistry में शॉर्ट क्वेश्चन कैसे आएंगे एग्जामिनेशन में। तो इसी तरह का ना क्वेश्चन बच्चों एग्जामिनेशन में काफ़ी बार पूछता है, ठीक है। अब ज़रा देखते हैं, थोड़ा सा एक और देख लेता हूँ फिर आगे बढ़ूंगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी ना काफ़ी वीवीआई क्वेश्चन है, कहता है निस्तापन को समझाएं, ठीक है। तो ज़रा इसको समझते हैं। कहता है अयस्क को वायु की अनुपस्थिति में उसके द्रवणांक से कम ताप तक गर्म करने की क्रिया जो होती है ना निस्तापन कहलाती है। इस प्रक्रिया में धातु के कार्बोनेट का परिवर्तन धातु के ऑक्साइड में हो जाता है। अब जरा इसका रिएक्शन समझते हैं कि जिंक कार्बोनेट ना ये धातु का कार्बोनेट है और इसे जब गर्म किया जाता है तो धातु के ऑक्साइड यानी जिंक ऑक्साइड में बदल जाता है और साथ ही साथ CO2 का
निर्माण होता है। तो इस तरह से हमने आज के वीडियो में शॉर्ट क्वेश्चन के बारे में देखा, ठीक है। और मुझे लगता है कि ये सभी क्वेश्चन ना आपके एग्जामिनेशन के लिए काफ़ी वी वी आई है बच्चों। और मैं एक सूचना आप लोग को देना चाहता हूँ कि जो बच्चे 2021 की बोर्ड परीक्षा में शामिल होंगे उनके लिए हमारा जो है Dream Classes का ऐप्स ज़रूर डाउनलोड कर लें और अभी से ही उस ऐप से पढ़ाई करना शुरू कर दें। उस ऐप्स में हमारा जो है ना टॉपिक्स वाइज सभी वीडियो मिलेंगे, चाहे फिजिक्स हो, Chemistry हो, मैथ हो, बायो हो, ठीक है। और इसमें हमारी जो है आपका टॉप जो जितने भी वी वी आई क्वेश्चन है उसका पीडीएफ मिलेगा, ठीक है, जो कम समय में बच्चों को अच्छे मार्क्स दिलाते हैं। और इसे डाउन कर ले। और विशेष मैं क्या कहूँ, ठीक है, एक सूचना देना था मुझे, मैं आप लोग को दे दिया। तो बेस्ट ऑफ लक, मिलते हैं अगले वीडियो में।
हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप लोगों का एक बार फिर से वेलकम करते हैं आपके अपने यूट्यूब चैनल Dream Classes पे। तो आज के वीडियो में हम लोग फ्रेंड्स पढ़ने वाले हैं Chemistry के शॉर्ट क्वेश्चंस को, ठीक है। तो हमारा पार्ट चल रहा था, तो उसका आज हम लोग ये क्वेश्चन नंबर 36 से स्टार्ट करेंगे। तो इस वीडियो में आप लोग अंत तक बने रहिएगा और अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किए हैं तो Subscribe बटन दबाना ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो को। तो आज का हमारा इस सेशन का पहला प्रश्न देखिए, बोल रहा है, बहुत ही अच्छा प्रश्न है, कई बार एग्जाम में ये रिपीट किया जाता है कि एल्यूमिनियम के निष्कर्षण में एल्यूमिना के साथ क्रायोलाइट को क्यों मिलाया जाता है। ये है हमारा आज का पहला प्रश्न, ठीक है। तो सभी बच्चे वीडियो में अंत तक बने रहेंगे, लाइक कमेंट जरूर करेंगे और हमें कमेंट बॉक्स में लिख कर बताएंगे कि उन्हें किस क्वेश्चन में कोई प्रॉब्लम हुआ है या फिर किसी तरह का दिक्कत का सामना करना पड़ा है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसके सॉल्यूशन को। प्रश्न हमारा था, एक बार फिर से पढ़ रहे हैं कि एल्यूमिनियम के निष्कर्षण में एल्यूमिना के साथ क्रायोलाइट को क्यों मिलाया जाता है। देखिए इसका आंसर क्या होगा, बहुत ही सटीक ढंग से इसके आंसर को हम लोग जानेंगे कि एल्यूमिना का द्रव्यमान उच्च तथा इसकी विद्युत चालकता निम्न होती है, ठीक है। एक बार फिर से देखिए पढ़ेंगे कि एल्यूमिना का जो द्रव्य द्रव्यमान होता है वो उच्च होता है और इसकी जो विद्युत चालकता होती है वो निम्न होती है, मतलब बहुत ही कम होती है। और क्रायोलाइट को मिला देने से एल्यूमिना का द्रव्यमान कम जाता है और तथा निम्न विद्युत चालकता अधिक हो जाती है, यानी कि इसके सब जस्ट विपरीत हो जाती है सारा क्रिया। और यही कारण है कि एल्यूमिना के निष्कर्षण में एल्यूमिना के साथ क्रायोलाइट को भी मिलाया जाता है, ठीक है। मतलब कि जैसे शुरुआती में क्या होता है, देखिए उसका द्रव्यमान उच्च होता है और विद्युत चालकता निम्न होती है, जब उसके साथ क्रायोलाइट को मिलाते हैं तो दोनों विपरीत हो जाता है, मतलब ये उच्च वाला कम हो जाता है और ये निम्न वाला अधिक हो जाता है, ठीक है। तो ये था इस क्वेश्चन का सटीक आंसर। इसीलिए हम लोग एल्यूमिना के निष्कर्षण में किसका उपयोग करते हैं, क्रायोलाइट का, ठीक है।
चलिए आगे बढ़ते हैं इस क्वेश्चन, इस पार्ट के दूसरे नंबर प्रश्न पे और इस पार्ट का सैंतीसवां नंबर प्रश्न, ठीक है, जो कि हमारा Chemistry का शॉर्ट क्वेश्चन का ये सॉल्यूशन चल रहा था। तो इस बार बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो आप लोग अंत तक बने रहिएगा। क्वेश्चन हमारा है कि आयनन विभव या आयनन ऊर्जा क्या है, ठीक है, ये है हमारा अगला क्वेश्चन कि आयनन विभव या फिर आयनन ऊर्जा दोनों एक ही का अलग अलग नाम है, तो क्या होता है। चलिए इसके आंसर को जानते हैं कि किसी तत्वों की एक विलगित गैसीय परमाणु के बाह्यतम कक्षा से एक इलेक्ट्रॉन पूर्ण रूप से बाहर निकलने के लिए जितनी ऊर्जा की आवश्यकता होती है, मतलब उसे बाहर निकलने के लिए जितनी ऊर्जा की आवश्यकता होती है उसे उस तत्व का क्या कहा जाता है, आयनन विभव कहलाता है, ठीक है, या कहा जाता है। तो ये था इस क्वेश्चन का आयनन विभव या आयनन ऊर्जा का आंसर, ठीक है। आप लोग समझ गए होंगे इसका आंसर अच्छे ढंग से, अच्छे से नोट्स बनाते जाएंगे सारे बच्चे। चलिए आगे बढ़ते हैं थर्टी एट नंबर क्वेश्चन पे, यानी कि अड़तीसवें नंबर पे। देखिए बहुत ही अच्छा प्रश्न है, एक बार फिर से, जिस तरह हमारा पीछे आया था एल्यूमिनियम वाला कि एल्यूमिनियम के निष्कर्षण में एल्यूमिना के साथ साथ क्रायोलाइट क्यों मिला जाता है, और ये हमारा प्रश्न है कि लोहा के निष्कर्षण में हेमेटाइट में चूना पत्थर क्यों मिलाया जाता है। ये भी देखिए बहुत ही अच्छा प्रश्न है दोस्तों, कई बार एग्जाम में ये पूछता है। तो चलिए इसके आंसर को हम लोग जानेंगे आराम आराम से कि चूना पत्थर जो है, देखिए हेमेटाइट अयस्क में उपस्थित अशुद्धि एस आई ओ टू को यानी सिलिकॉन ऑक्साइड को कैल्शियम सिलिकेट में बदल देता है, और धातु मल धातु मल जो है वो कैल्शियम सिलिकेट के पिघले हुए लोहे पर तैरता है, जिससे लोहे का पुनः ऑक्सीजन द्वारा क्या हो जाता है, ऑक्सीकृत हो जाता है या ऑक्सीकरण हो जाता है, और उसे क्या करता है, ऑक्सीकृत होने से बचा लेता है। देखिए एक बार फिर से पढ़ रहे हैं, थोड़ा सा पेचीदा लगा हमें, कुछ गड़बड़। चलिए देखिए इसका आंसर फिर से पढ़ते हैं। देखिए चूना पत्थर हेमेटाइट अयस्क में उपस्थित अशुद्धि यानी एस आई ओ टू को कैल्शियम सिलिकेट में क्या करता है, बदल देता है। और उसके बाद हम लोग जानेंगे कि धातु मल कैल्शियम सिलिकेट के पिघले हुए लोहे पर तैरता है, और जिससे लोहे का पुनः ऑक्सीजन द्वारा क्या हो जाता है, ऑक्सीकरण होने से वो बचा लेता है। इसीलिए हम लोग लोहा के निष्कर्षण में हेमेटाइट में क्या मिलाते हैं, चूना पत्थर मिला देते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, तो अंत तक बने रहिएगा वीडियो में, कुछ बेहद ही शानदार प्रश्नों को हम लोग डील करेंगे।
देखिए अगला प्रश्न हमारा उनचालीसवां नंबर प्रश्न क्या कह रहा है कि वैद्युत संयोजकता को परिभाषित करें। तो इस पार्ट में थोड़ा ज़्यादा वीडियो को मतलब क्वेश्चन को हम लोग लेंगे, क्योंकि अब आप लोग का एग्जाम जो है बहुत ही नज़दीक आ गया है, करीब आ गया है, तो सारे बच्चे इन सारे टॉपिक्स को अच्छे से क्लियर करके जाएंगे। इसके पहले वाले वीडियोस को आप लोगों ने नहीं देखा है तो आप चैनल पर प्लेलिस्ट में जाकर विजिट कर सकते हैं, ठीक है। प्रश्न हमारा देखिए उनचालीसवां है कि वैद्युत संयोजकता को परिभाषित करें। चलिए इसके आंसर को जानते हैं कि अपने निकटतम अक्रिय गैस के जैसा इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को प्राप्त करने के लिए कोई तत्व जितने इलेक्ट्रॉन को त्याग या ग्रहण करता है वही उसका क्या कहलाता है, वैद्युत संयोजकता कहलाता है, ठीक है दोस्तों। चलिए बहुत ही अच्छा आंसर था, ये छोटा सा था और बहुत ही अच्छा था। अगला पढ़ते हैं, बहुत ही अच्छा प्रश्न देखिए चालीसवां प्रश्न भी हमारा कि क्या पी सी एल फाइव के सभी आबंध समान होते हैं, अपने उत्तर की पुष्टि करें। तो चलिए इसके आंसर को पढ़ते हैं कि नहीं, पी सी एल फाइव के सभी आबंध एक समान नहीं होता है, क्योंकि पी सी एल फाइव में दो प्रकार के बंधन का निर्माण होता है, एक अक्षीय बंधन और एक निरक्षीय बंधन। और अक्षीय बंधन की लंबाई जो है 240 पी एम होता है, जबकि निरक्षीय बंधन की लंबाई 20 एल पी एम होता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे अतः हम कह सकते हैं कि ये वाला कि पी सी एल फाइव के सभी आबंध समान नहीं होता है। देखिए इक्वेशन करने पर भी हम लोग का पी सी एल फाइव को जब इक्वेशन कराया जाता है तो P C L three plus C L two का निर्माण होता है, ठीक है। तो ये था इसका निरक्षीय और अक्षीय स्थिति के बारे में कुछ जानकारी। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 41 पे। बहुत ही अच्छा प्रश्न है, छोटा सा प्रश्न है कि O2 का क्वथनांक O2 plus से अधिक होता है कैसे? तो हम लोग इसको कह सकते हैं, देखिए कि O2 का बंधन लंबाई O2 plus के अपेक्षा अधिक होता है, यही कारण है कि O2 का क्वथनांक O2 plus से अधिक होता है। ये देखिए बहुत ही छोटा प्रश्न है और बहुत ही अच्छा प्रश्न है, ये वस्तुनिष्ठ प्रश्न में भी पूछा जा सकता है आप लोगों को कि O2 का क्वथनांक O2 plus से अधिक क्यों होता है। तो ये था इसका छोटा सा आंसर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 42 पे। क्वेश्चन नंबर 42 हमारा कह रहा है कि सल्फर किस अवस्था में प्रतिचुंबकीय गुण दर्शाता है। बहुत ही अच्छा प्रश्न है दोस्तों, इस बार बोर्ड एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि सल्फर जो है वह अपने किस अवस्था में प्रतिचुंबकीय गुण को क्या है वो दर्शाता है। चलिए इसके आंसर को जानते हैं, बहुत ही छोटा सा आंसर इसका भी है कि सल्फर वाष्प अवस्था में H2 के रूप में पाया जाता है और जिसके पास एंटी बॉन्डिंग प्रति आबंधिक आणविक कक्षक में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन उपस्थित रहता है और यही कारण है कि सल्फर वाष्प अवस्था में प्रतिचुंबकीय गुण दिखाता है, ठीक है। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर 42 का सटीक आंसर। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग देखिए ये वाला देखिए थोड़ा सा न्यूमेरिकल टाइप का ये प्रश्न पूछा जाता है एग्जाम में कि H C L O four में क्लोरीन का ऑक्सीकरण संख्या ज्ञात करें। तो यहाँ पे हम लोग लेट बोल सकते हैं, वन ऑफ सी एल बराबर एक्स मान लेते हैं और H C L O four बराबर जीरो, ठीक है। तो यहाँ से देखिए हम लोग सारा का मान पुट करते गए और हमारा एक्स बराबर क्या आ गया, सेवन आ गया। तो इससे हम इसके ऑक्सीकरण संख्या की लंबाई ज्ञात कर सकते हैं। और पीछे हम लोगों ने एक और वीडियो में ऑक्सीकरण संख्या निकालने के बारे में वीडियो बताया था। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट हमारा ये वाला प्रश्न है, तो आप लोग अच्छे से गौर कर लीजिए इस प्रश्न को कि आपका एक प्रश्न ऑक्सीकरण वाला भी पूछ सकता है एग्जाम में कि किस तरह से आप किसी भी तत्व का जो है वो क्लोरीन का, उसमें क्लोरीन का ऑक्सीकरण संख्या कैसे निकाल सकते हैं, ठीक है। तो ये था H C L O four में क्लोरीन का ऑक्सीकरण संख्या। तो यहाँ पे हम लोगों ने इसका सोल्यूशन देखा इस टाइप से, कुछ नहीं किया, सारा कमान पुट करते गए। और यहाँ पे जो हमारा देखिए सी एल बराबर, इस सी एल के जगह हम लोगों ने क्या माना था एक्स, तो यहाँ पे एक्स रखा, ठीक है। <clears throat> चलिए यहाँ पे देखिए ऑक्सीजन की संयोजकता ओ टू, ये देखिए हमारा आंसर लास्ट में एक्स बराबर सेवन आया। तो ये हमारा हो गया ऑक्सीकरण संख्या क्लोरीन का एच सी एल ओ फोर में, ठीक है। तो चलिए उम्मीद है दोस्तों कि यहाँ तक आप लोगों का सेशन बेटर रहा होगा। आगे भी इसी तरह के वीडियोस हम जल्द से जल्द अपलोड करते रहेंगे। चैनल पे बने रहिए आप लोग, सपोर्ट करते रहिए Dream Classes को। और आगे अगले पार्ट में हम लोग लगभग पचास क्वेश्चन तक इस पार्ट को। हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, आप लोगों का एक बार फिर से वेलकम करते हैं आपके अपने यूट्यूब चैनल Dream Classes पे। चलिए फ्रेंड्स आज के इस वीडियो को जल्दी से स्टार्ट करते हैं। तो सभी बच्चे अंत तक वीडियो में बने रहेंगे और चैनल को अभी तक Subscribe नहीं किए हैं तो Subscribe बटन दबाना ना भूलें। तो जो हमारा सेशन चल रहा था अभी CHEMISTRY के शॉर्ट क्वेश्चन का, तो उसका ये अगला पार्ट बहुत ही जल्दी हम लोगों ने आपके सामने प्रस्तुत किया है। तो आज के इस वीडियो में कुछ बेहद ही शानदार शॉर्ट क्वेश्चंस को हम लोग देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस टॉपिक के पहले प्रश्न पे, ठीक है। तो पहला प्रश्न हमारा देखिए कह रहा है ये चवालीसवां नंबर क्वेश्चन कि क्लोरीन गैस हाइड्रोकार्बन से तीव्र अभिक्रिया करता है कैसे। यह हम कैसे कह सकते हैं कि क्लोरीन गैस जो है वो हाइड्रोकार्बन से भी क्या करता है, तीव्र अभिक्रिया करता है। चलिए इसका आंसर पता लगाते हैं। इसका आंसर देखिए बहुत ही नॉर्मल सा है और शॉर्ट एकदम है कि यह संतृप्त हाइड्रोकार्बन के साथ प्रतिस्थापन अभिक्रिया तथा असंतृप्त हाइड्रोकार्बन के साथ क्या करता है, योजक अभिक्रिया प्रदर्शित करता है। और इसी कारण से देखिए यहाँ पे C H four plus C L two मिलकर C H three C L plus H C L का निर्माण करता है। तो इसी कारण से है कि क्लोरीन गैस जो है वो क्या है, हाइड्रोजन हाइड्रोकार्बन से क्या है, तीव्र अभिक्रिया करता है। ये देखिए इस समीकरण से हम पता लगा सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं <clears throat> अगले प्रश्न पे। तो सभी बच्चे अंत तक बने रहेंगे वीडियो में, क्योंकि ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है एग्जाम के माध्यम से, क्योंकि आप लोग का एग्जाम बहुत ही नज़दीक आ गया है। तो आप लोग इन सारे प्रश्न को अच्छे से कवर करके जाइएगा, ठीक है।
तो चलिए अगले क्वेश्चन के ऊपर बढ़ते हैं। प्रश्न हमारा है देखिए पैंतालीसवां प्रश्न और इस टॉपिक का आज का दूसरा प्रश्न, ठीक है। इसके पीछे वाले टॉपिक्स को अगर आपने नहीं देखा है तो वो चैनल पर जाकर देख सकते हैं। देखिए प्रश्न हमारा क्या कह रहा है, प्रभावकारी परमाणु संख्या क्या है, ठीक है। प्रभावकारी परमाणु संख्या किसे कहते हैं या क्या है, चलिए इसके आंसर को जानेंगे। तो बहुत सारे बच्चे इसके आंसर को जानते भी होंगे, तो एक बार फिर से आप लोग अच्छे से देख लीजिएगा कि इसकी जानकारी यानी प्रभावकारी परमाणु संख्या की जानकारी सर्वप्रथम ये देखिए सिगविक ने दिया। सिगविक एक वैज्ञानिक थे। जटिल यौगिक के केंद्रीय धातु में उपस्थित इलेक्ट्रॉन की संख्या तथा बंधन बनाने में प्राप्त इलेक्ट्रॉन की संख्या के योगफल, योगफल की प्रभावकारी परमाणु संख्या यानी योगफल को यहाँ होना चाहिए, सॉरी, ठीक है, योगफल को ही क्या कहा जाता है, प्रभावकारी परमाणु संख्या कहा जाता है। देखिए एक बार फिर से पढ़ रहे हैं, थोड़ा सा पेचीदा लग रहा था बच्चे को, ठीक है। देखिए इसकी जानकारी क्रमशः सर्वप्रथम सिगविक ने दिया था, यानी प्रभावी परमाणु संख्या की जानकारी सिगविक नामक वैज्ञानिक ने दिया था। यहाँ से वस्तुनिष्ठ प्रश्न भी निकल के आ रहा है। उसके बाद हम लोग जानेंगे यह है क्या, इसके बारे में देखिए जानेंगे कि जटिल यौगिक के केंद्रीय धातु में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या तथा बंधन बनाने में प्राप्त इलेक्ट्रॉन की संख्या के योगफल की प्रभाव योगफल को प्रभावकारी परमाणु संख्या कहा जाता है, ठीक है। तो ये था हमारा ये दूसरे क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट। तो उम्मीद है कि ये क्लियर हो गया होगा आप लोगों का। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड पे, यानी कि इस टॉपिक का छियालीसवां प्रश्न। देखिए बहुत ही अच्छा प्रश्न है ये भी कि स्पेक्ट्रो रासायनिक श्रेणी क्या है, ठीक है। ये है हमारा क्वेश्चन नंबर 46, स्पेक्ट्रो रासायनिक श्रेणी क्या है। तो चलिए इसके आंसर को जानते हैं कि जब लिंगेट्स को उनके बढ़ते हुए प्रबलता से क्रम में व्यवस्थित किया जाता है तो एक श्रेणी प्राप्त होता है और प्राप्त श्रेणी को ही क्या कहा जाता है, स्पेक्ट्रो रासायनिक श्रेणी कहा जाता है, ठीक है। ये था हमारा आज का तीसरा टॉपिक और क्वेश्चन नंबर 46। तो इस CHEMISTRY के सेशन में हम लोग लगभग 100 प्रश्नों को डील करेंगे, तो आपका एग्जाम एकदम बेहतर चला जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा उसमें। आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर 47 पे, बहुत ही अच्छा प्रश्न है, इस बार बीबीआई करिएगा इसको, इस बार आने का चांस है पूरा। क्वेश्चन नंबर 47 हमारा कह रहा है कि बर्नर का उपसहसंयोजक सिद्धांत क्या है, इसे स्पष्ट करना है हमें कि बर्नर का उपसहसंयोजक सिद्धांत क्या होता है। तो चलिए इसके आंसर को जानते हैं दोस्तों। इसका आंसर है देखिए अठारह सौ तिरपन ईस्वी में अल्फ्रेड वर्नर ने उपसहसंयोजी यौगिक के निर्माण से संबंधित एक नियम का प्रतिपादन किया, जिसे बर्नर का उपसहसंयोजी सिद्धांत कहा जाता है।
तो बहुत ही इजी क्वेश्चन था, एकदम शॉर्ट क्वेश्चन में था, तो ये शॉर्ट क्वेश्चन में इस बार पूछने का चांस है, तो आप लोग अच्छे से इसे रट कर जाइएगा एग्जाम में। चलिए आगे बढ़ते हैं। बहुत ही अच्छा प्रश्न ये भी है, देखिए आ गया है कि लिंगेट्स को परिभाषित करें। लिंगेट्स क्या होता है, व्हाट इज लिंगेट्स, ठीक है। चलिए इसके परिभाषा को हम लोग जानेंगे एकदम सरल भाषा में कि वैसा अणु या आयन, ठीक है, देखिए वैसा अणु या आयन जिसके पास कम से कम एक इलेक्ट्रॉन का निर्जन युग्म उपस्थित रहता है और जो कॉम्प्लेक्स कंपाउंड के निर्माण में इलेक्ट्रॉन दाता का कार्यकर्ता, कार्यकर्ता, सॉरी यहाँ कार्यकर्ता होना चाहिए, इलेक्ट्रॉन दाता का कार्यकर्ता होता है, वही क्या कहलाता है, लिंगेट्स कहलाता है, ठीक है। फिर से देखिए एक बार पढ़ रहे हैं कि वैसा अणु या आयन जिसके पास कम से कम एक इलेक्ट्रॉन का, एक इलेक्ट्रॉन का निर्जन युग्म उपस्थित रहता है और जो कॉम्प्लेक्स कंपाउंड के निर्माण में इलेक्ट्रॉन दाता का कार्य करता है या कार्यकर्ता होता है, वही क्या कहलाता है, लिंगेट्स कहलाता है, ठीक है दोस्तों। तो ये सेशन एकदम बेटर रहा होगा, ये प्रश्न एकदम क्लियर हो गया होगा सारे बच्चों का। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 49 पे, बहुत ही अच्छा प्रश्न ये भी है। देखिए समन्वय मंडल या आयनन मंडल क्या है, ये है हमारा आज का क्वेश्चन नंबर 49 और इस टॉपिक का शायद पांचवा या छठा प्रश्न होगा, तो इसे अच्छे से आप लोग कवर करिएगा। समन्वय मंडल और आयनन मंडल एक ही होता है, इसे आप लोग गौर से देखिएगा। देखिए इसका आंसर क्या होगा कि केंद्रीय धातु परमाणु या आयन एवं उससे जुड़े लिंगेट्स को एक प्रमुख कोष्टिका में दर्शाया जाता है और इसे समन्वय मंडल कहा जाता है। और यदि इस सत्ता से बाहर कोई आयन उपस्थित रहता है तो इसे आयनन मंडल कहा जाता है, ठीक है। इसके बाहर जो रहता है वो आयनन मंडल और जो अंदर में बनता है वो समन्वय मंडल कहलाता है। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर 49, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं आज के लास्ट टॉपिक और लास्ट प्रश्न पे। प्रश्न हमारा देखिए बहुत ही अच्छा ये भी है, कह रहा है कि कॉम्प्लेक्स कंपाउंड क्या है, परिभाषित करें, ठीक है। व्हाट इज कंपाउंड कॉम्प्लेक्स या कॉम्प्लेक्स कंपाउंड, इसकी परिभाषा हम लोग को बताना है। तो बहुत सारे बच्चे इसके आंसर को जानते भी होंगे, तो वो भी अच्छे से गौर करेंगे और इसे अच्छे से स्क्रीनशॉट लेना होगा तो स्क्रीनशॉट ले लेंगे या नोट्स बना लेंगे। देखिए प्रश्न हमारा बोला था कि कॉम्प्लेक्स कंपाउंड क्या है, परिभाषित करें। देखिए इसके आंसर को जानते हैं, वैसा आणविक यौगिक, आराम आराम से पढ़ेंगे एकदम अच्छे से ध्यान दीजिएगा। वैसा आणविक यौगिक जो ठोस एवं जटिल विलयन, ठीक है, देखिए यहाँ पे गौर करिएगा, ठोस एवं जटिल विलयन में अस्थाई होता है, अर्थात पहचान को बनाए रखता है। अस्थाई का मतलब क्या हो गया, वह अपने पहचान को बनाए रखता है, क्या कहलाता है, कॉम्प्लेक्स कंपाउंड कहलाता है। और यह यौगिक जल में घुलकर अपने अवयवी यौगिक के आयनों में, ये देखिए, पूर्ण रूप से परिवर्तित नहीं होता है।
इसे ही हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, कॉम्प्लेक्स कंपाउंड कहते हैं, ठीक है। तो ये बहुत ही अच्छा प्रश्न है, इस बार एग्जाम में आने का पूरा चांस है, तो इसे भी भी करिएगा आप लोग और अच्छे से पढ़ कर जाइएगा, ठीक है। और कोई दिक्कत होगा तो हमें बच्चे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर बताएंगे, और आप लोग जरूर बताइए कमेंट बॉक्स में कि ये वीडियो कैसा लगा आपको, ठीक है। और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के पास शेयर करें, क्योंकि सारे बच्चों का एग्जाम बहुत ही नज़दीक आ गया है, तो सभी बच्चों दोस्तों को अपने Dream Classes से जोड़ दें। और ये जहाँ पे इलेवन ट्वेल्थ और टेंथ की बहुत ही अच्छे से तैयारी कराई जाती है, इस बार बोर्ड एग्जाम की भी तैयारी कराई जा रही है, ठीक है। तो thank you for watching this video, support करते रहें इसी तरह Dream Classes को।